Hello friends, welcome to tech talk with Lalitesh YouTube channel. So आज हम क्या बताएंगे आपको कि अगर मैं तीन वैल्यू को एक साथ ऐड कराऊं तो कैसे कराएंगे। यानी एडिशन वैसे तो मैंने एक इंडिविजुअल इंस्ट्रक्शन मैंने एक्सप्लेन किया है, लेकिन एक एडिशन इंस्ट्रक्शन में क्या होता है, मिनिमम दो वैल्यू ऐड कराई जा सकती हैं, नॉट मिनिमम मैक्सिमम। सो अगर मेरे पास कोई तीन वैल्यू है तो उनको ऐड कैसे कराएंगे उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले तीन वैल्यू क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए क्या किया मैंने, एक्स जीरो एक ही इनपुट लिया एंड एक यहाँ से तीन काउंटर लेने जा रहा हूँ मैं, यानी सी जीरो से, एक्स जीरो से एक काउंटर लिया सी जीरो, एंड मैं क्या करने जा रहा हूँ, एक और काउंटर ले लेता हूँ, यानी सी वन के टेन एंड एक और काउंटर, यानी कुल मिला के मैं तीन काउंटर ले रहा हूँ यहाँ पर, जो कि क्या होगा, यानी सी टू स्पेस के टेन। यानी मैंने यहाँ से क्या किया, तीन काउंटर ले लिया। तीन काउंटर मतलब यह है कि एक इनपुट एक्स जीरो देंगे ना तो तीनों एक साथ काउंट करेंगे। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, तीनों काउंटर की वैल्यू मूव कराने जा रहा हूँ। मूव कराने से क्या होगा, एक रजिस्टर पर वैल्यू चली जाएगी, सो दैट मैं आगे एडिशन करूंगा। तो मूव यानी सी जीरो की वैल्यू डी जीरो में चली जाए। उसके बाद मैं यहाँ से फिर से पैरेलल लगा रहा हूँ और एक और मूव इंस्ट्रक्शन यहाँ से ले लिया, यानी M O V C one की वैल्यू डी टू में चला जाए। देन एक और मैं यहाँ से पैरेलल ले लेता हूँ एंड उसके बाद मैं यहाँ से क्या करूँगा, मूव सी टू की वैल्यू डी टू में, डी फोर में चला जाए। इसका मतलब क्या होगा फ्रेंड्स कि तीनों काउंटर की वैल्यू एक एक रजिस्टर में मूव करा दिया। अब मैं क्या चाहता हूँ, एडिशन करना। तो एडिशन के लिए मैं यहाँ से एक नया लाइन ले लेता हूँ। तो देखिए, मेरे को तीनों काउंटर की वैल्यू एडिशन कराना है। तो पहले तो एक मेमोरी बिट ले लिया। तो पहले क्या करेंगे, दो काउंटर की वैल्यू ऐड कराएंगे, यानी ए डबल डी। पहला काउंटर किस पे आया, डी जीरो पर, दूसरा डी टू। अब रिजल्ट इन दोनों का, पहले दो वैल्यू को ऐड करेंगे, दो काउंटर की वैल्यू को, रिजल्ट लेट से टेन पर ले लिया। इसका मतलब क्या होगा कि दो काउंटर जीरो और टू की वैल्यू ऐड करा ली डी टेन पे। अब क्योंकि एक और काउंटर की वैल्यू ऐड करनी है तो पता है क्या करेंगे, एक और ऐड इंस्ट्रक्शन लेंगे, क्योंकि एक काउंटर, एक एडिशन मैक्सिमम दो वैल्यू ऐड कर सकता है, तो एक और एडिशन ले लिया, यानी ए डबल डी। अब क्या करेंगे कि जो पहले दो काउंटर का रिजल्ट आया है उसमें तीसरे काउंटर की वैल्यू जो डी फोर है वो ऐड करके रिजल्ट से ट्वेल्व पर ले लेंगे। इसका मतलब क्या है, डी जीरो डी टू दोनों काउंटर की वैल्यू ऐड होके टेन पे आया। अब एक और ऐड लेके इसी का जो रिजल्ट है आगे कैरी फॉरवर्ड होके दूसरे काउंट, दूसरे एडिशन का क्या बना, सोर्स ए बन गया एंड डी फोर मेरा एक और काउंटर आ गया, रिजल्ट फाइनल ट्वेल्व पर आया। इस तरीके से अगर दो से ज़्यादा वैल्यू, अगर आपको दो से ज़्यादा वैल्यू क्या करनी है, अगर आपको एडिशन कराना है दो से ज़्यादा वैल्यू, तो इस तरीके से कराते हैं। मैं फिर से एक बार बना देता हूँ। यहाँ से मैं एम वन ले लेता हूँ और यहाँ से एडिशन, यानी A double D space D zero पहले काउंटर की वैल्यू, टू दूसरे काउंटर की वैल्यू, रिजल्ट से डी टेन में ले लिया। उसके बाद एक और काउंटर ले, एक और एडिशन लेंगे हम यहाँ पर, और उसमें क्या करेंगे, दोनों काउंटर का जो एडिशन आ रहा है डी टेन में, तीसरे काउंटर डी फोर को ऐड करके रिजल्ट डी ट्वेल्व में ले लेंगे। तो इस तरीके से हमने क्या किया, एडिशन कर दिया तीनों काउंटर का, तो रिजल्ट हमारा फाइनल डी ट्वेल्व पर यहाँ से क्या होगा, जनरेट होगा। इस तरीके से दो वैल्यू से ज़्यादा अगर आपके पास वैल्यू है तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, एडिशन कराते हैं और रिजल्ट हम लोग क्या करते हैं, फाइनल कैलकुलेट करते हैं। तो चार, दो वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू अगर ऐड कराना है तो किस तरीके से करेंगे, वो इस तरह का मैंने आपको बताया। अब यहाँ से क्या करेंगे, मैं यहाँ से पल्स देना स्टार्ट करता हूँ सो दैट आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो इनपुट एक्स जीरो प्रेस करने से क्या है, तीनों काउंटर वन वन पर गए, यानी C zero, C one, C two तीनों का result D zero, D two, D four में आया। अब डी जीरो, डी टू के साथ रिजल्ट टू आया और टू आगे कैरी फॉरवर्ड होके फिर फोर ऐड हुआ तो टोटल तीन आ गया। इसका मतलब तीनों काउंटर की वैल्यू क्या हो रही है, अभी ऐड होती जा रही है। इसी तरीके से चार वैल्यू हो सकती है, पांच हो सकती है, दस हो सकती है। हम इसी तरीके से क्या कराते हैं, ऐड कराते हैं, कैलकुलेशन करते हैं। सो होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि यदि तीन वैल्यू यानी एबव टू वैल्यूज को अगर एडिशन कराना है तो कैसे कराएंगे। तो इसको देख के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। So thanks for watching my videos, thank you.